Good morning, Radhe Radhe. Parishkar classes Sardarshahar के यूट्यूब चैनल में आप सभी का स्वागत है। मैं एक बार फिर आपके सामने हाजिर हूँ सेम उसी टाइम 8 जून का करंट अफेयर लेकर, कुछ नए अपडेट लेकर। तो ये 10 मिनट के आसपास का वीडियो होगा, तो आप भी अपनी लाइफ का छोटा सा पार्ट है, वो छोटा सा टारगेट है, वो कंप्लीट ज़रूर कर लेना आज की इस क्लास को देखकर। जो भी आपको इंपॉर्टेंट क्वेश्चन लगे वो अपनी डायरी में, नोटबुक में है, वो नोट ज़रूर कर लेना। और अगर आप इस चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करना और इस वीडियो को अंत तक देखना। अंत में मैं आपसे एक खूबसूरत सा सवाल पूछूंगा, उसका आंसर भी आप मुझे कमेंट बॉक्स में दिया करो, मैं आपके आंसर का इंतज़ार करता हूं। और अगर आपको इस वीडियो की PDF चाहिए तो उसके लिए आप प्ले स्टोर पे जाइए, वहाँ पे अपनी कोचिंग का नाम सर्च कीजिए, वहाँ पर आपको मिलेगा अपना ऐप और उसको है वो इंस्टॉल कीजिए। वहाँ पर लास्ट के 8 महीने की PDF कंप्लीट पड़ी है और ये वीडियो और इसकी PDF भी डालता हूँ। अदरवाइज सिर्फ आपको PDF चाहिए तो उसके लिए आप टेलीग्राम चैनल को भी ज्वाइन कर सकते हो, जिसकी लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। तो चलिए देर नहीं करते हुए आज का फटाफट है वो करंट अफेयर देख लेते हैं। तो आज का पहला क्वेश्चन है वो आपके सामने है और वो विदेश क्वेश्चन के बाहर विदेश से आया है आप आपसे रूबरू होने के लिए। हाल ही में अल्बेनिया के नए राष्ट्रपति कौन बने हैं? तो अल्बानिया के नए राष्ट्रपति हैं तो कौन बने हैं? तो बजराम बेगेज बने हैं। कौन बने हैं? बजराम बेगेज है वो अल्बानिया के नए राष्ट्रपति हैं, वो बने हैं। ऑप्शन नंबर सी इसका सही आंसर है। अब इसके साथ अपन ये और देख लेते हैं कि भी और विदेश में क्या क्या हुई है। तो जोस रोमोस है वो भी राष्ट्रपति बने हैं, वो किसके बने हैं? तो वो तोमोर तोमोर के बने हैं। एंथनी अल्बनीज, एंथनी अल्बनीज राष्ट्रपति बने हैं, सॉरी पीएम बने हैं, ये बने हैं ऑस्ट्रेलिया के। किसके पीएम बने हैं? ऑस्ट्रेलिया के। और ऑस्ट्रेलिया के समुद्र में है सबसे उत्तरी ऑस्ट्रेलिया में सबसे लंबा पौधा पाया गया है, सबसे लंबा, विश्व का सबसे लंबा पौधा है वो समुद्र में पाया गया, लगभग 200 वर्ग किमी में फैला हुआ है। तो आप याद जरूर रखना। ये इस क्वेश्चन से रिलेटेड फैक्ट अपन ने चर्चा कर लिए। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में आईफा 2022 में सर्वश्रेष्ठ अभिनेता का खिताब किसे मिला है? तो ये 22वां संस्करण था किसका? आईफा 2022 का। तो ये किसको मिला है? जो विक्की कौशल को मिला है। तो विक्की कौशल है वो कैटरीना कैफ को ले गया और अब आईफा 2022 भी ले गया। तो आप याद जरूर रखना। हाउस द जोश उरी मूवी तो आपने देखी होगी, तो इससे ही उन्होंने एंट्री मारी थी।
तो विक्की कौशल। नेक्स्ट, हाल ही में किस राज्य के सीएम ने लग्जरी क्रूज लाइनर एक्सप्रेस को हरी झंडी दी है? तो लग्जरी क्रूज लाइनर की हरी झंडी है वो किसने दी है? तो ये तमिलनाडु ने दी है। किसने? तमिलनाडु के सीएम ने लग्जरी क्रूज लाइनर एक्सप्रेस को हरी झंडी दे दी है। मतलब ये यहाँ से अब दौड़ेगी अब तमिलनाडु। तो फटाफट तमिलनाडु की तरफ गमन करते हैं। कैपिटल इसकी है वो है चेन्नई, और सीएम एम के स्टालिन है, और गवर्नर आर एन रवि है, और अंगदान में ये पहले स्थान पर है, तो ये मछली उत्पादन में भी पहले स्थान पर है। भारत का सबसे बड़ा विशाल संग्रहालय वो कहाँ है? तो चेन्नई में है। और अभी तमिलनाडु ने दो घोषणा और की है करंट में कि 18 दिसंबर को है वो अल्पसंख्यक दिवस मनाया जाएगा, और 14 अप्रैल को है वो समानता दिवस भी मनाया जाएगा। तो ये अभी लास्ट मंथ की करंट है जो तमिलनाडु द्वारा घोषणा की गई। और भारत का एकमात्र इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बता रहा हूँ मैं, रेलवे एनटीपीसी वालों सुन लो, तैरता हुआ भारत का एकमात्र सौर ऊर्जा संयंत्र तो वो कहाँ है? तो वह तमिलनाडु में है। कहाँ? तमिलनाडु में। अब तमिलनाडु में कहाँ? तो दुदुकुड़ी में। कहाँ? धुधुकुड़ी में है। याद रखना, इंपॉर्टेंट वाला क्वेश्चन। हाल ही में रूसी भाषा दिवस कब मनाया गया? तो रूसी भाषा दिवस तो ये कब मनाया गया है? तो ये बनाया गया है 6 जून को। कब बनाया गया है? 6 जून को है वो रूसी भाषा दिवस मनाया गया है। अब इंपॉर्टेंट डे वाला क्वेश्चन है। अब चलो मैं आपको रिवाइज कराता हूँ कि जून महीने में है वो इंपॉर्टेंट डे कौन कौन से हैं। और आप अगर नोटबुक नहीं डाली है, एक सीक्वेंस नहीं डाली है, तो प्लीज़ आपसे रिक्वेस्ट है कि सीक्वेंस डाल ले ताकि वो इजीली आपको याद हो जाए। तो चलिए, 1 जून को विश्व मातृ पितृ दिवस मनाया गया था। 2 जून को तेलंगाना स्थापना दिवस, 3 जून को तो विश्व साइकिल दिवस मनाया गया था, तो आप याद जरूर रखिएगा। और 5 जून को तो 5 जून को है वो पर्यावरण दिवस मनाया गया, वो अपन ने कल ही चर्चा की। लेकिन मैं आपसे जानना जरूर चाहूँगा कि इस बार की इम्पोर्टेंट थीम क्या है। 5 जून तो सबको याद है, लेकिन इम्पोर्टेंट थीम है वो 60 से 70% लोगों को ही याद है। आप कमेंट में भी देख लेना कितने लोगों का जवाब आए, तो कमेंट ज़रूर कीजिएगा इस थीम का कि 2022 पर्यावरण दिवस की थीम क्या है। हाल ही में किस राज्य ने राज्यपाल को विश्वविद्यालय के विजिट पद से हटाने के विधेयक को मंजूरी दे दी है? तो ये पश्चिम बंगाल ने मंजूरी दे दी है कि वही राज्यपाल है वो विश्वविद्यालय के विजिट पद पर है, अब नहीं रहेंगे, यानी ये इसका विधेयक को है मंजूरी दे दी है। तो किसके द्वारा दी गई है? तो पश्चिम बंगाल के द्वारा दी गई है। पश्चिम बंगाल, तो सीएम साहिबा कौन है?
तो ममता बनर्जी है, आप सबको पता है। कैपिटल इसकी कोलकाता है, जो हुगली नदी पर बसा हुआ है। कहाँ पर? हुगली नदी पर। गवर्नर जगदीप धनखड़ है। और पहला टायर पार्क भी कहाँ है? तो पश्चिम बंगाल में है। अब शिक्षा के क्षेत्र में स्कोच पुरस्कार किसे मिला है, वो अपन ने डिस्कस भी किया था, तो वो पश्चिम बंगाल को मिला है। स्टडी क्रेडिट योजना किसके द्वारा की गई है? तो पश्चिम बंगाल के द्वारा स्टार्ट की गई है। कर्मई धर्मई योजना तो वो भी पश्चिम बंगाल के द्वारा की गई है। और नेशनल पार्क बक्सा है और जल्दपारा है, ये यहाँ पर दो इम्पोर्टेंट नेशनल पार्क हैं। चलिए नेक्स्ट, हाल ही में किसने अग्नि फोर मिसाइल का परीक्षण, सफल परीक्षण किया है? तो अग्नि फोर मिसाइल का सफल परीक्षण है वो अपने प्यारे भारत ने किया है। और भारत में किसके द्वारा किया गया है? डीआरडीओ के द्वारा। किसके द्वारा? डीआरडीओ के द्वारा। और कहाँ किया गया है? तो ओडिशा के एपीजे अब्दुल कलाम द्वीप है ना, वहाँ पर किया गया है। एपीजे अब्दुल कलाम द्वीप का नाम इसका वेल्लर द्वीप था, जिसका 2015 में नाम है वो चेंज कर दिया गया था। तो आप याद जरूर रखने का, DRDO defence research organisation development, जिसकी स्थापना 1969 को होती है। ठीक है, चलिए नेक्स्ट, हाल ही में पहले ग्लोबल हेतकॉन हरिबिंगर 2021 के परिणामों की घोषणा किसने की है? तो ये इसके परिणामों की घोषणा है वो आरबीआई के द्वारा की गई है। ऑप्शन नंबर बी इसका सही आंसर है, रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया के द्वारा है वो की गई है। और ग्लोबल हेतकॉम हेरिंग हेरी हरबिंगर 2021 जो नवंबर 2021 में है वो लॉन्च हुआ था। ये टोटल चार चरणों में होगा, तो ये आप याद रखना। तो रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया 1935 को इसकी ली कमीशन आयोग से स्थापना होती है। दुनिया के सबसे बड़े नौसैनिक युद्ध खेल रिम ऑफ पैसिफिक में कौन शामिल हुआ है? तो देखो, दुनिया का सबसे बड़ा नौसैनिक युद्ध खेल है। अगर आपको पूछ ले कि दुनिया का सबसे बड़ा नौसैनिक युद्ध खेल कौन सा है, तो वो रिम ऑफ है, रिम ऑफ पैसिफिक। क्या कौन सा है? रिम ऑफ पैसिफिक है, जिसमें अपना भारत है वो शामिल हुआ है। ऑप्शन नंबर ए इसका सही आंसर है। भारत इसमें दूसरी बार शामिल हो रहा है, इससे पहले 2014 में पहली बार शामिल हुआ था। और इसका संस्करण कौन सा है? तो इसका अगर आपको संस्करण पूछ ले तो इसका 28वां संस्करण है। कौन सा? 28वां संस्करण है। इसमें टोटल 26 देश है वो शामिल है। तो ये उनतीस जून से 29 जून से 4 अगस्त 4 अगस्त तक चलेगा। कब से? उनतीस जून से 4 अगस्त तक चलेगा। तो आप याद रखना रिमपेक। और ये पहली बार कब आयोजित हुआ था? तो 1971 में हुआ था। कब? 1971 में। आप देख सकते हो आप इस क्वेश्चन से रिलेटेड कितने मैंने फैक्ट है और चर्चा की है। अगर आपको ये वीडियो अच्छा ज़रूर अच्छा लगे तो अपने दोस्तों के पास शेयर ज़रूर कीजिएगा। किया 2022 की पहली स्वर्ण पदक विजेता कौन बनी है? तो ये काजोल सरगर बनी है, जो सबसे कम उम्र की है और भारत की झोली में है। इसने किया 2022 में पहला स्वर्ण पदक है अब वो जीता है। तो आप याद रखना ये मात्र 16 साल की है और पहली बार है वो अपना लाइफ का है वो स्वर्ण पदक जीता है। लेकिन इससे पहले है वो इन्होंने है यूथ नेशनल में 2021 में कांस्य पदक है वो अपने नाम में किया था। तो 2021 में आप देख सकते हो, तो उस टाइम कितने साल के थे? 15 साल के। पहली एफआईएच हॉकी चैंपियनशिप के फाइनल में भारत ने किसको हराया है? तो भारत ने हरा दिया है हॉकी में, हॉकी चैंपियनशिप में किसको? पोलैंड को। किससे? 6-4 से हरा दिया गया है। इसमें दो चरण होते हैं, एक में पोलैंड को हरा दिया और दूसरे चरण में 7-3 से है वो मलेशिया को हरा दिया और इसी के साथ फाइनल में जगह बना ली। और ये लास्ट डोज का क्वेश्चन था जिसका सही आंसर है बांग्लादेश। काफ़ी लोगों ने सही आंसर दिया, उनको मेरी तरफ से शुक्रिया। और ये आपके लिए छोड़ा गया क्वेश्चन है, इसका भी आंसर आप मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर दीजिएगा। आपके आंसर का मुझे बेसब्री से इंतज़ार रहेगा। और अब मैं आपसे आज्ञा लेता हूँ, कल वापस मिलते हैं इसी टाइम। जय हिंद, जय भारत और धन्यवाद।